स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो ITI के रिजल्ट्स आ चुके हैं, जिनके रिजल्ट्स नहीं आए उनके अभी अपडेट हो रहे हैं, डेटा अपलोड हो रहा है धीरे धीरे। यूपी बिहार का नहीं आया था, यूपी बिहार के भी बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स का जो रिजल्ट है वो आ गया है। अब रिजल्ट आने के साथ साथ दो चीज़ें हुई, बहुत सारे कैंडिडेट पास हुए, बहुत अच्छे नंबर से पास हुए, बट अनफॉर्चुनेटली कुछ कैंडिडेट्स का जो रिजल्ट है वो अभी फेल आ गया। किसी सब्जेक्ट में आपके नंबर्स कम आ गए, किसी के एक नंबर कम है, किसी के दो कम है, किसी के तीन कम है। तो रिजल्ट्स तो सभी के आ गए हैं, आप लोग चेक भी कर रहे होंगे, आप लोग चेकआउट करते रहिए। रिजल्ट्स लगभग आ गए हैं 2019-21 सेकेंड ईयर के। बट अब यहाँ पे बात करने वाली ये है कि अगर आपका नंबर कम है या आप फेल हैं तो घबराइए नहीं, फेल हैं तो बैक पेपर होगा आपका। लेकिन सबसे पहले आपको एक चीज़ क्लियर कर दें, अगर आप फेल हैं तो अभी ग्रेस मार्क मिलना बंद है। जब से ऑनलाइन एग्जाम्स हो रहे हैं आपको कोई भी ग्रेस मार्क नहीं मिलेगा, भले आप एक नंबर से ही क्यों ना फेल हों। तो ग्रेस मार्क आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। अब आप क्या कर सकते हैं, या तो आप उसमें रेज अ ग्रीवेंस कर सकते हैं, बट आपको वो करना चाहिए कि नहीं। सबसे बड़ी बात यही आती है कि आपको रेज ए ग्रीवेंस जो ऑप्शन दिया इन्होंने रिजल्ट्स के लिए, उसके लिए करना चाहिए या नहीं, उसकी लास्ट डेट क्या है, और अगर करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए, नहीं करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए। वीडियो पूरा देखिएगा, नहीं तो आप लोग फिर कन्फ्यूजन में कुछ गलत स्टेप ले लेंगे तो आपके लिए फिर से मुश्किल हो जाएगी। तो यहाँ पे पहले एक रिजल्ट देखते हैं, then आपको वहाँ पे हम समझाते हैं एक्सेप्ट या आपको रेज ए ग्रीवेंस कैसे करना है और करना है या नहीं करना है। तो रोल नंबर हमने डाल लिया है, एमपी का रोल नंबर है, यहाँ पे एनुअल हमने चूज कर लिया, सेकेंड ईयर चूज कर लिया, एंड यहाँ पे रिजल्ट हम देख लेते हैं। कैंडिडेट पास हैं, नंबर भी इनके ओवरऑल अच्छे हैं। जो आपका 200 था, 250 शो हो रहा था, वो भी सबका ऑलमोस्ट सही हो गया। 250 यहाँ 200 आ गया है, जो कि यही होना भी चाहिए। अब यहाँ पे बात करते हैं, दो ऑप्शन हैं, एक है एक्सेप्ट रिजल्ट का, एक है रेज अ ग्रीवेंस का। डेट क्या है, डेट यहाँ पे है ग्रीवेंस रेज करने की मार्च 3 2022। उसके बाद क्या होगा, अगर आप ग्रीवेंस करते हैं या अगर यहाँ तक आपने एक्सेप्ट कर लिया तो अच्छी बात है, 15 मार्च तक आपका मार्कशीट और सर्टिफिकेट क्या होगा, डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। अब मान लीजिए आपने एक्सेप्ट नहीं किया तो आपने ग्रीवेंस रेज कर दिया, लेकिन ग्रीवेंस कब आप रेज करेंगे, या तो आपको लगे आपके नंबर कम हैं, या तो आपको ये लगे कि आप जो हैं फेल हैं। तो एक चीज़ आपको हम यहाँ पे क्लियर बता देते हैं, जब आप एक्सेप्ट करेंगे, जैसे हम किसी का रिजल्ट देख रहे हैं, हम तब तक एक्सेप्ट नहीं कर सकते जब तक कि हमको इनकी डेट ऑफ बर्थ ना पता हो, और डेट ऑफ बर्थ यहाँ रिजल्ट में कहीं रहती नहीं है, क्योंकि यहाँ जैसे आप एक्सेप्ट रिजल्ट पे क्लिक करेंगे आपसे यहाँ डेट ऑफ बर्थ मांगेगा कन्फर्मेशन के लिए, तो एक्सेप्ट तो हम कर नहीं सकते रिजल्ट। ओके ठीक है, जिनका होगा वो एक्सेप्ट कर सकते हैं ईजिली, उसी के लिए बनाया गया कि सो that कोई भी किसी का रिजल्ट एक्सेप्ट ना कर दे ओपन करके। Then अगला ऑप्शन है रेज अ ग्रीवेंस। जैसे यहाँ करेंगे इसमें भी आपका मोबाइल नंबर होगा, उस पर ओटीपी जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपसे पूछा जाएगा आप कौन से टाइप का ग्रीवेंस करना चाहते हैं, किस सब्जेक्ट के लिए करना चाहते हैं एंड कम है कि नहीं। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ बता देते हैं कि आपको रेज अ ग्रीवेंस करना चाहिए या नहीं। सबसे पहले यहाँ देख लीजिए, अगर आप पास हैं तब तो आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे पहले 30 से 45 दिन आपका लग जाएगा उसको रिजॉल्व होने में। 45 दिन यहाँ सिर्फ लिखा गया है, पिछली बार के ग्रीवेंसेस अभी तक अप्रूव नहीं हुए हैं, एक साल होने को है कितने कैंडिडेट्स की, ठीक है। तो ये भी एक आपके लिए वो है। दूसरा, ग्रीवेंस करने से होगा क्या, तो ध्यान दीजिए, अगर आपका माइनस वन हो रहा है या कुछ और शो हो रहा हो तब तो आप ग्रीवेंस कर सकते हैं। अदरवाइज आपके engineering drawing, trade practical and assessment जो हैं इनके नंबर आपको मिलते हैं ITI से। अगर वहाँ से आपको लगता है कोई मिस्टेक हुई है, नंबर कम चढ़ाए गए हैं, तो आपका इनमें नंबर कम हो या फेल हो तो एक बार को आप ग्रीवेंस कर सकते हैं, उसको अपडेट करवा सकते हैं ITI से। लेकिन इतना ध्यान रखिए, अगर आपका का कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, अगर आपका सीबीटी एग्ज़ाम में है, ठीक है, जो सीबीटी के सब्जेक्ट हैं इनमें आपका नंबर कम है तो ग्रीवेंस रेज करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। 99.9% केस में आप ये मान लीजिए कि आपके जितने नंबर है उसमें बढ़ेंगे नहीं, क्योंकि ऑलरेडी इसकी आंसर की भी आ जाएगी। एंड जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम हुआ है उसमें या तो आपका माइनस वन या जीरो सो हो तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ ऐसा नहीं होगा कि आपने ऑप्शन सही डाला हो और नंबर आपका कम सो हो रहा हो। अगर आप एकदम डेड श्योर हों, हंड्रेड परसेंट श्योर हों कि आपने सारे क्वेश्चंस के आंसर सही किए थे, आपके पास प्रॉपर क्वेश्चंस का टिक भी आपने करके रखा हो याद करके, तब आप फेल हुए हैं तो ज़रूर आप ग्रीवेंस करिएगा। अदरवाइज़ आप ग्रीवेंस करके कुछ हासिल नहीं होगा, यहाँ पे आपका रिजल्ट होल्ड हो जाएगा, आप सप्लीमेंट्री एग्जाम भी नहीं दे पाएंगे जब तक रिजल्ट नहीं आएगा। तो बेटर ये होगा यहाँ पे कि आप सबसे पहले अपने जो हमने बताया ये तो एक प्रोसेस है, आप करेंगे तो ये होगा। दूसरा आप क्या करिए, अपने ITI से एक बार कांटेक्ट कर लीजिए, ठीक है। सीबीटी में आप फेल हैं अगर तो हंड्रेड परसेंट हमने क्या बोला कि आपका बहुत मुश्किल है कि आप ग्रीवेंस रेज करके पास हो पाएंगे, तो कोई मतलब नहीं बनता ग्रीवेंस रेज करने का। मार्च थर्ड वीक में फिर से आपके सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम कराने की बात हो रही है सीबीटी एग्ज़ाम की, आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अपने ITI में आप कांटेक्ट कर लीजिए, जो भी बैक पेपर या सप्लीमेंट्री की फ़ीस होती है वो जब से पे होना शुरू होगी हम चैनल पे आपको अपडेट दे देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके आप रखे रहेंगे तो आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिल जाएगी। साथ ही साथ आप Tech Study ITI को टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी अपडेट आएगी हम टेलीग्राम ग्रुप पे भी वो लेटर या अपडेट या वीडियो का लिंक आपको दे देते हैं। तो ये एक आपका यहाँ पे बेनिफिट होगा। आप ITI से बात कर लीजिए। अगर आप सीबीटी सब्जेक्ट्स में फ़ेल हैं तो पास होने के चांसेस लगभग लगभग इम्पॉसिबल हैं, क्योंकि सारी कॉपीज जो हैं कंप्यूटर का आपका जो सॉफ्टवेयर उसी बेसिस पे चेक हुई हैं, उसका भी जल्दी ही आंसर की भी आ जाएगा। आप आंसर की में मिलान भी कर पाएंगे आपने किस पे सही किया है, किस पे आपने गलत ऑप्शन टिक किया है। तो चांसेस बहुत रेयर हैं। चांसेस यही हैं कि आप बैक पेपर दीजिए और उसमें अच्छा नंबर स्कोर कीजिए। अच्छा नंबर कैसे स्कोर होगा, आप Tech Study ITI channel की playlist में जाएंगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड की वीडियोज़ मिल जाएंगी। आप उन वीडियोज़ को देखिए, उनके आप जाके कमेंट्स भी देखेंगे तो आपको दिखेगा कि हाँ बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ से पढ़ के बहुत अच्छा number even hundred out of hundred भी स्कोर किए हैं। तो वहाँ से आप अपनी जिस भी सब्जेक्ट में आपका फेल हो, बैक लगा हो, उसकी आप अच्छे से तैयारी कीजिए, जिससे कि आपका रिजल्ट जो अगला वाला आप एग्ज़ाम दें उसमें जो भी आपको अभी तकलीफ़ हो रही है ना, उसको आप ओवरकम कर पाएँ, बहुत ही अच्छा नंबर स्कोर कर पाएँ। अगर अभी आपको उम्मीद थी आप पचास नंबर पाकर पास होते ना, अच्छी से तैयारी करिए, पचास की जहाँ आप नब्बे से सौ नंबर ला के पास होइए तो आपका जो भी है पाँच से छः महीने डिले होगा, बट आपका रिजल्ट जो है वो बहुत अच्छा आ जाएगा। तो ये कुछ अपडेट थी, एक जेन्युइन जो हमारा थॉट था इसके पीछे वो हमने आपको बता दिया। बाकी आप लोग अपने ITI में भी कांटेक्ट कर सकते हैं कि आपको एक्सेप्ट करना चाहिए, रेज ए ग्रीवेंस करना चाहिए। अगर आप नहीं करते हैं तो तीन मार्च के बाद तो ऑटोमेटिक एक्सेप्ट माना जाएगा एंड आपकी जो मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट्स हैं वो पंद्रह मार्च तक डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। उसे कैसे डाउनलोड करना है तो आप आएंगे ट्रेनी में, ट्रेनी प्रोफाइल में आएंगे, यहाँ पे आप अपनी सारी details, registration number, father, guardian name, ये सब इंटर करेंगे और सबमिट करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड सर्टिफिकेट, यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा आपको डाउनलोड मार्कशीट, उस पर क्लिक करेंगे, आपकी मार्कशीट और सर्टिफिकेट का ओरिजिनल जो pdf है वो डाउनलोड हो जाएगा। और जो आपकी कंसोलिडेटेड मार्कशीट है, जो कंसोलिडेटेड मार्कशीट होती है वो आपको मिलेगी आपके ITI से। जो दो वर्षीय ट्रेड होते हैं उनकी कंसोलिडेटेड मार्कशीट हमेशा कहाँ से मिलती है, ITI से। उसे आप डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। कंसोलिडेटेड मार्कशीट आपको ITI से मिलेगी, but original marksheet first year का, सेकेंड ईयर का एंड सर्टिफिकेट आप खुद से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये कुछ अपडेट थी, उम्मीद करते हैं जानकारी आपको पसंद आई होगी, आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर थोड़ी सी भी पसंद आई तो लाइक आपने कर दिया होगा, नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि आपका लाइक he हमारा मोटिवेशन होता है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा। बाकी आपका कोई भी डाउट है, कोई भी चीज़ नहीं समझ में आ रही है तो आप प्लीज़ कमेंट करिए, वहाँ पे आपकी पूरी हेल्प करने की हम कोशिश करेंगे। Thank you.